नमस्कार, ivtv देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। दो हज़ार चौबीस की शुरुआत हो चुकी है और दो हज़ार चौबीस में जिस तरीके से चुनाव होने वाले हैं और हर पार्टियां अपना अपना वोट बैंक साधने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बता दें मौजूद है Patna के इनकम टैक्स गोलंबर में और आज एमपी के मुख्यमंत्री mohan yadav का कार्यक्रम एस के मेमोरियल हॉल में है, जिसको लेके Patna के चौक चौराहे पे किस तरीके से पोस्टर बैनर लगे हैं वो आपको दिखा रहे हैं। पहले आप देखिए यहाँ पर किस तरीके से क्या कुछ लिखा है। सबसे पहले तो कृष्ण और अर्जुन की तस्वीर आपको एक तरफ देखने के लिए मिलेगी, दूसरी तरफ अगर आपको बता दें श्री कृष्ण चेतना विचार मंच बिहार प्रदेश द्वारा आयोजित अभिनंदन समारोह मध्य प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav जी की हार्दिक शुभकामनाएं। और अठारह जनवरी का दिन है और ग्यारह बजे से इसकी शुरुआत हो गई है। आपको बता दें सारी जगह पोस्टर लगे हुए हैं। अगर आप इधर देखेंगे तो भी आपको दिखाई देगा कि पाटलिपुत्रा की पावन भूमि पे आपका स्वागत है। अगर इनकम टैक्स के चारों तरफ आप देखें हर जगह आपको दिखाई देगा। वो जो रास्ता डाक बंगला की तरफ जाता है वहाँ पे भी पोस्टर बैनर लगे हुए हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि mohan yadav को इसलिए बिहार में लाया गया है या बुलाया गया है और कार्यक्रम करवाया जा रहा है क्योंकि यादवों का जो वोट बैंक है वो जो एम वाई समीकरण की बात करते हैं हमेशा ही आर जे डी वाले, यादवों का वोट बैंक साधने के लिए। और ये कार्यक्रम में देखना होगा कि यादव आखिरकार किसके पक्ष में आते हैं, क्योंकि यादव समाज का वोट बहुत ज़्यादा है। और इस बीच जिस तरीके से लगातार दो हज़ार चौबीस की लोकसभा चुनाव की तैयारी हो रही है, बात करें एन डी ए की या बात करें I N D I alliance की या बात करें महागठबंधन की, सारे लोग तैयारियों में जुट गए हैं और अपना अपना जो वोट बैंक है वो साधने की कोशिश कर रहे हैं। यादवों का वोट इसमें सबसे बड़ा महत्व रखता है क्योंकि आर जे डी के पास, महागठबंधन के पास यादव समाज का वोट बैंक है और वोट बैंक छोटा मोटा नहीं, क्योंकि लालू यादव को यादवों का नेता कहा जाता है, गरीबों का मसीहा कहा जाता है और उनके वोट बैंक पर निशाना साधना इतना भी आसान नहीं होगा। mohan yadav की इस कार्यक्रम के पीछे भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए की एक ही मकसद है कि यादवों का वोट बैंक कैसे साधा जाए। और जब आज एस के मेमोरियल में ये कार्यक्रम होगा तो देखना होगा कितनी भीड़ जुड़ती है और क्या यादव बट जाते हैं या अभी भी लालू परिवार की तरफ ही यादव रहते हैं। चलिए बहरहाल मेरा नाम स्नेहा गुप्ता है और आप ivtv देख रहे हैं। धन्यवाद।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।